नोट किया है कि CBI ED मुझे छोड़कर मुझे छोड़कर 55 गंटे मुझसे मतलब इंटेरिगेशन किया मैं दो-तीन साल बाद आपको बताऊंगा उस डिस्केशन में क्या हुआ मैं बताऊं आपको क्या हुआ बताऊं मैंने ED के अफसर से बोला ED के अफसर मुझे इंटेरिगेट कर रहे थे और मैंने उनसे बोला कि देखिए आप सोच रहे हो कि आपने मुझे यहां बुलाया है मगर आप गल्त फेमी में हो आपने मुझे यहां नहीं बुलाया मैं यहां आया हूँ और आप जानते हो मैं यहां क्यूं आया हूँ कहते हैं नहीं मैं यहां इसलिए आया हूँ कि मैं देखना चाहता हूं हिंदुस्तान के लोग तंत्र की हत्या कौन लोग कर रहे हैं मतलब आप क्या समझे हो मैं मैं वहां पर इंट्रिगेशन हो रहा था वहां पर एक सेल पड़ा हुआ था वो लॉक अप होता है वो इंट्रिगेट कर रहा है मुझे मैं सोच रहा हूं यार मेरे पर दादा 12 साल ऐसे सेल में बैठे थे कम से कम 10 साल तो मुझे भी जाना चाहिए आप मुझे कोई भी सेल दे दो कोई फरग नहीं पड़ता तो मेरा कहना है कि हिंदुस्तान की जनता के सामने हिंदुस्तान की रियालिटी डालने है और मैं मैं बिलीव करता हूं चाहिए वो किसी भी चाहत का विक्ति हो अगर हमने रियालिटी सामने रख दी ऐसे हिंदुस्तान की राजनेती बिल्कुल बदल जाएगी और उसको बदलना ही होगा क्योंकि 90 परसेंट को आप चुप नहीं रख सकते 90 परसेंट की शक्ति को आप कंट्रोल नहीं कर सकते कुछ भी कर लो कर दो